सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि किसी भी जिओ सिम को Online ही सस्पेंड कैसे करेंगे, मतलब Online से ही बंद कैसे करेंगे। अगर वो मोबाइल आपके पास नहीं है, वो सिम आपके पास नहीं है, सिर्फ आपका ही मोबाइल है, तो उससे भी आप उसका सिम को बंद कैसे करेंगे और Online ही चालू कैसे करेंगे। तो Online ही जो चालू करने का प्रोसेस है वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं। इस वीडियो में हम बताएंगे कि Online से किसी के भी जिओ सिम को बंद कैसे करेंगे। तो बंद करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर कोई भी ब्राउजर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। हमने क्रोम ब्राउजर यहाँ पर ओपन करके रखे हैं। तो सिंपली आपको यहाँ सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करके आपको यहाँ पर जियो लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। जियो लॉगिन लिख के आपको मतलब यहाँ पर सर्च करना है। जियो लॉगिन लिख के सर्च करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपका लॉगिन शो हो रहा है यहाँ जियो। तो आपको यहाँ लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको अपना जियो नंबर डालना है। अगर आपके पास वो जियो नंबर है तो उस जियो नंबर को भी डाल सकते हैं जिस जियो नंबर को आप सस्पेंड करना चाहते हैं, मतलब Online ही बंद करना चाहते हैं। अगर वो जियो नंबर नहीं है तो आपके पास जो भी जियो नंबर है, आपके पास जो भी मोबाइल में भरा हुआ है सिम, उसी का नंबर को आप सिंपली यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर डालने के बाद आपको यहाँ जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। जनरेट ओटीपी पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके इस नंबर पर आपका ओटीपी सेंड कर दिया है। यहाँ पर मेरा ओटीपी आ चुका है। तो हम यहाँ पर ओटीपी को डाल देते हैं। ओटीपी को डालने के बाद आपको यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। हमने यहाँ पर ओटीपी डाल दिए हैं। उसके बाद सिंपली यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर लॉगिन हो चुका है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो होगा। उसके बाद आपको किसी नंबर को आपको अगर उसको बंद करना है, इस नंबर को अगर आपको बंद नहीं करना है, आपको दूसरा मोबाइल नंबर को बंद करना है, दूसरा जिओ सिम को बंद करना है, उसके लिए आपको यहाँ स्विच अकाउंट पर क्लिक करना है। स्विच अकाउंट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर वह मोबाइल नंबर शो होगा। जिस मोबाइल नंबर को डाल के आपने लॉगिन किए हैं वो मोबाइल नंबर आपका यहाँ पर शो होगा, उसका नाम यहाँ पर शो होगा। आप चाहते हैं दूसरा मोबाइल नंबर को बंद करना है तो उसके लिए आपको यहाँ ऐड अकाउंट पर क्लिक करना है। ऐड अकाउंट पर क्लिक करके आपको यहाँ पर उस मोबाइल नंबर को डालना है जिस मोबाइल नंबर को आप अभी सस्पेंड करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। उस ओटीपी को डाल के आपको यहाँ पर एक बार लिंक कर लेना है। तो हम अभी जिस मोबाइल नंबर को अभी सस्पेंड करना चाहते हैं, जिस जियो नंबर को सस्पेंड करना चाहते हैं, उस जियो नंबर को यहाँ पर हमने डाल दिए हैं। उसके बाद हम अभी यहाँ गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। गेट ओटीपी पर जैसे क्लिक करेंगे तो उस नंबर पर एक बार फर्स्ट टाइम ओटीपी जाएगा। उसके बाद आपका ओटीपी की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वो ओटीपी आ चुका है तो हम यहाँ ओटीपी डाल के सबमिट पर क्लिक करेंगे। हमने यहाँ पर ओटीपी डाल दिया। उसके बाद सिंपली यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो ये जियो नंबर सक्सेसफुली मेरा जियो नंबर के साथ लिंक हो चुका है। उसके बाद यहाँ ओके पर क्लिक करेंगे। हमने अभी जो जियो नंबर डाल के मेरा जियो नंबर के साथ लिंक किए हैं उसमें कोई रिचार्ज प्लान एक्टिव नहीं है, इसीलिए यहाँ पर शो हो रहा है कि कोई रिचार्ज प्लान इस नंबर में एक्टिव नहीं है।
तो इस नंबर को अभी हम अभी सस्पेंड करेंगे। तो सस्पेंड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए अभी जो जियो नंबर अभी लिंक किया वो जियो नंबर यहाँ पर शो हो रहा। तो इस जियो नंबर को अभी हमको सस्पेंड करना है। तो सस्पेंड करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आपको चेक करना है कि आपके जियो नंबर के साथ वो जियो नंबर लिंक हुआ है कि नहीं हुआ है, तो उसके लिए आपको यहाँ स्विच अकाउंट पर क्लिक करना है। स्विच अकाउंट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और दोनों जगह में आपका दोनों मोबाइल नंबर शो होगा। पहले आपका ये नंबर शो हो रहा था, अभी जो लिंक किए वो नंबर यहाँ पर शो हो रहा। ये प्राइमरी मोबाइल नंबर है, इसी मोबाइल नंबर के साथ इस मोबाइल नंबर को लिंक किए हैं। अभी सस्पेंड करेंगे तो इस मोबाइल नंबर को आप आराम से सस्पेंड कर सकते हैं, ऑनलाइन ही बंद कर सकते हैं। अगर कभी इस नंबर को चालू करना रहेगा हमको तो इस नंबर को डाल के ही इस नंबर को चालू कर सकते हैं, इसमें आप दोबारा कोई ओटीपी नहीं जाएगा। तो अभी इसको सस्पेंड करना है तो इस पर आपको क्लिक करना है, मतलब इसको सेलेक्ट करना है। हमने इस नंबर को सेलेक्ट कर लिए हैं, अभी हमको इसको सस्पेंड करना है, मतलब ऑनलाइन से ही बंद करना है। तो बंद करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इस तरह का इंटरफेस आएगा तो आपको यहाँ नीचे यहाँ आपको सर्विस सेटिंग का ऑप्शन दिखाई मिल रहा है, तो आपको यहाँ सर्विस सेटिंग पर क्लिक करना है। सर्विस सेटिंग पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ सस्पेंड एंड रिज्यूम, तो आपको सिंपली यहाँ सस्पेंड एंड रिज्यूम पर क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ सर्विस एक्टिव, मतलब जो अभी सिम को हम सस्पेंड करना चाहते हैं उसका सर्विस एक्टिव है, मतलब वो सिम चालू है। तो अभी हम इसको आपको बंद करके दिखाएंगे। तो सिंपली आपको यहाँ सस्पेंड एंड रिज्यूम पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो फिर से आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको रीजन सेलेक्ट करना है कि किस रीजन से इस सिम को अभी आप बंद करना चाहते हैं, सस्पेंड करना चाहते हैं। तो बंद करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर जैसे क्लिक करेंगे फिर से आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको येस पर क्लिक करना है। येस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका सस्पेंड हो जाएगा आपका सिम। अभी आप इस नंबर पर कॉल करेंगे तो आपका उसमें कॉल नहीं लगेगा। अगर इस सिम को आप दोबारा ऑनलाइन से ही चालू करना चाहते हैं तो इस सिम को दोबारा चालू कर सकते हैं। अगर आप किसी भी सिम को ऑनलाइन से सस्पेंड करते हैं तो उसके साथ एक जियो नंबर लिंक करके सस्पेंड कीजिएगा, क्योंकि उस सिम को सस्पेंड करने के बाद उसमें ओटीपी नहीं आएगा। तो ऑनलाइन से आप उस सिम को दोबारा चालू नहीं कर सकते हैं। आपको सिंपली कस्टमर केयर से बात करना होगा, तभी आपका सिम चालू होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो सबसे पहले आप जिस सिम को सस्पेंड करेंगे उसके साथ एक नंबर लिंक करके सस्पेंड करना है, तभी आप उस सिम को दोबारा ऑनलाइन से ही चालू कर सकते हैं। आपका लिंक मोबाइल नंबर में ओटीपी जाएगा, आपका सस्पेंड हुआ मोबाइल नंबर पर ओटीपी नहीं जाएगा। और ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए आगे भी इस तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।